हनुमान चालीसा जब सिध्ध हो जाती है, तो कौन से ऐसे लक्षण आपको दिखाई देते हैं। जिन लक्षणों से आप यह जान सकते हैं, कि हनुमान चालीसा सिध्ध हो चुकी है। हनुमान चालीसा का बार बार पाठ करने से हनुमान चालीसा सिध्ध हो जाती है। और गोस्वामी तुलसिदास जी ने भी कहा है, कि जो शत बार पाठ करे, कोई छूट ही बंद महासुक होई, यानि कि जो सौ बार हनुमान चालीसा का पाठ करता है, उसके सब दुख दर्द हैं, वो हनुमान जी हर लेते हैं, हनुमान चालीसा का समय निश्चित होना चाहिए, एक सो आठ पाठ करने से तो हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाती है, इसमें नियम होते हैं, प्रसाद होता है, तरीका होता है, जो मैं आगे की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आज मैं आपको बता देता हूँ कि जब हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाती है, तो उसके क्या लक्षन आपको दिखाई देते हैं आपको क्या अनुभव होता है हनुमान चालीसा की सिद्ध जब आप करते हैं तब आपको यह लक्षन दिखाई देते हैं और मैं आपको जो बता रहा हूँ वह लक्षन है और इन लक्षनों से आप यह जान सकते हैं कि हनुमान चालीसा सिद हो चुकी है हनुमान जी अतुलित वलधामा है उनके बल की कोई सीमा नहीं है कल युग में जागरित देव के रूप में हनुमान जी की पूजा की जाती है और भगवान शिव के अंशावतार है हनुमान जी इतने बलशाली इतने शक्तिशाली है कि समस्त ब्रह्मांड को नश् क्योंकि हनुमान जी बल बुद्धी के दाता है हनुमान चालीसा जो व्यक्ति परहता है उसकी रक्षा सदैव हनुमान जी करते हैं तो आईए मैं आपको बताता हूं उन लक्षणों के बारे में जो बताते हैं कि हनुमान चालीसा सिद्ध हो चुकी है पहली बार चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिए, सबसे पहला लक्षन होता है हनुमान जी के वीर आपको मिलते हैं, हनुमान चालीसा जब सिद्ध होती है, तो हनुमान जी के वीर उनके दूट आपको मिल जाते हैं, वे आपको सपने में दिखाई देते हैं, ये है जो बताता है कि हनुमान 40 सिद्ध हो चुकी है अगर आप सोते सोते हनुमान 40 को बड़ बड़ाते हैं आप मन में हनुमान 40 की चलती रहती है तो ये भी हनुमान 40 की सिद्ध का ही एक लक्षन होता है हनुमान 40 का तीसरा लक्षन है कि हनुमान 40 सिद्ध हो चुकी है अगर बार जो सिंदूर्य की दिखाई दे रही है, जो आपको दिखाई दे रही है, और वो को दिखाई दे रही है, एक हफिते में छे मारते हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं हनौमान चालीसा सिद्ध है।